नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका स्वागत है और आज एक विदेशी SBBL सिंगल शॉट शॉट गन पर वीडियो बनाएंगे तो आज मेरे हाथ में हैं एक USA मेट सिंगल शॉट शॉट गन जो 32 इंच बेरर लेंथ में है और काफी पुरानी गन नहीं है एरिंग्टन एंड रिचरडसन बिसिकली एक अमेरिकन कमपनी है और इसकी स्थापना 1871 इस्वी में हुई इसने बहुत प्रकार के फायर आर्ल्म बनाए केस हार्डनिंग की गई है यह फेस हार्डनिंग जिसमें की लोहे में कार्बन की मातरा को बढ़ाकर ऐसा किया जाता है ताकि वियर औटियर कम हो, मेटल बाहर से हार्ड हो जाती है लेकिन अंदर से वो सॉफ्ट बनी रखती है तो जो मूवेबल पार्ट होते हैं उसकी केस हार्डनिंग की जाती है चोक बैरल है जैसा के इसके उपर लिखा हुआ है जोक ये इसकी रियर साइड देख सकते हैं और इसका हैमर आप देख रहे हैं हरिंग्टन एंड रिचर्ड सन आर्म्स कंपनी वर्सेश्टर मास यूएसे और यहां मेड इन यूएसे और यहां पर जो ये ब्लू ब्लू लाइनिंग्स है ये इसकी फेस हार्डनिंग की गई है फेस हार्डनिंग में मैटल उपर से हार्ड हो जाती है और अंदर से ये नरम रहती है तो इससे वीर एंटियर कम होता है यूट्यूब पर मैंने एक वीडियो देखी है जिसमें इस कंपनी की गण को इस गण को टॉप फाइव सिंगल शॉर्ट शॉर्ट गण में शामिल किया गया है ये इसका ट्रीगर ये लीवर गण को लोड करने और अनलोड करने के लिए इजक्टर गण है और बैरल पर आलांकि थोड़ा से जंग लगा हुआ है लेकिन अभी भी इस पर औरिजिनल चमक है इसकी जो शुरू की चमक थी इसमें है ऐसा नहीं लगता है इस पर कभी ब्राउनिंग वेरा की गई है ये ऐसे लगता है बिल्कुल ओर्जिनल सेक्टरी कंडिशन में ये गन है ये गन जिस ओनर के पास रही है उन्होंने इसे आए मुझे नहीं लगता इससे पचास फायर भी हुए होंगे स्टैंडर्ड एरिंग्टन एंड रिचर्ड्सन वर्सेश्टर मास शौटगन पर हमारी वीडियो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें हम आपके लिए ज्यानवर्दक वीडियो बनाते रहेंगे धन्यवाद